Hello everyone, welcome back to my YouTube channel तो चलिए इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि जो NCRT में सलेवर्स को रिडियूच किया गया है NCRT बुक क्लास 11 और क्लास 12 में कुछ सलेवर्स रिडियूच किया गया है कुछ चैप्टर के पोर्शन रिलीज किया गया है कुछ चैप्टर ही खतम कर दिये गया है तो NCRT के और काफी स्टुडेंट BSC Nursing की तयारी कर रहे है BSC Nursing 2024 के लिए तो अब उनके लिए यह है कि NCRT फालू कर रहे है तो अब यह सलेवर्स पढ़नी पड़ेगी कि नहीं तो यह चीज है जैसे माल लिजिए आपका Every Day of Life हो गया आप फॉलीमर हो गया ऐसे कुछ चैप्टर जो रिलीज हुए है बायो मालीक्यूल्स में कुछ पोर्शन रिलीज हुआ है तो वो अगर रहता है तो आपकी हेल्प होती आप अच्छे से कर बाते पेपर लेकिन यह चीज है तो चलिए यह देख लिजिए पूरे यह देखिए यह आपको जो PDF है न ENMC की website पे आप जाएंगे यह syllabus आपको मिल जाएगा जो reduce किया गया है तो देखिए आपको अगर आपके पास NCRT आप बुक परचेज कर लिए है और पुरानी वाली NCRT है तो very good पुरानी वाली आप अगर जो भी new NCRT आएगी यह syllabus reduce के माद्धिम से तो अगर पुरानी NCRT है तो अच्छी बात है आपको आपको help मिलेगी जैसे देखिए physics में मैं बता दे रहाँ कि आपको BSC Nursing की अगर आप तयारी कर रहे है 2024 की तो आप यह syllabus follow कर सकते हैं और अच्छे से देख लिजिए और हर chapter को आसानी से आप मेरे channel के माद्धिम से कर सकते हैं इसी channel के माद्धिम से तो देखिए physics का मैं बता दे रहाँ physics में देखिए first unit wise है unit में जो physics measurement वाले हैं तो इसमें देख लिजिए इसमें significant figure है काफी student कहते हैं significant figure से question नहीं आते हैं तो आते हैं तो इसमें अगर BSC Nursing की बात किया जाए तो significant figure important है dimension important है और SI unit यह तीन चीज बस important है आप यह तीन चीज कर लीजिए आपका काम हो जाएगा फिर उसके बाद यह देखिए second unit में kinematics आएगा kinematics देख लीजिएगा इसमें भी काफी चीज़े होती है vector से question आ जाते हैं और एकदम BSC Nursing में EG question आते हैं एकदम general science के base पे question आते हैं तो मैंने books इसलिए बता दी है कि NCRT के साथ साथ में आप कौन सी book और purchase कर लें वीडियो बनी हुई है जाके channel के देखें मैंने एक rainbow publication की बताई है और तीन book आप purchase जरूर करें अगर 2024 के लिए आप तयारी कर रहे हैं और सोच रहे हैं government college से selection हो जाए गर्वर्मेंट काले से course करें भी आप फालो करिए यह देखिए law आम motion में यह देख लीजिए आप second law, third law, first law यह important है यह आप करिए लिए work energy and power में force कभी-कभी निकालने का आता है कभी-कभी work done निकालने का आता है तो यह दो चीज़ आप complete करें यह देखिए rotational motion rotational motion में भी काफी important हो जाता है inertia से question आ जाते हैं कभी-कभी next में देखिए gravitation gravitation में भी काफी important यह chapter होता है unit number 6 gravitation यह तो मैं अच्छे से कराया हूँ यहां से जाके unit wise पूछ लेता है कभी-कभी question तो यह आप देख लीजिएगा टैफलर स्ला से question जितने बनते हैं मैंने करा दिया चैनल पे properties of solid and liquid यह भी देख लीजिएगा इसमें भी कुछ portion है जो की important है जितने portion important है मैं करा दूँगा next thermodynamics thermodynamics देख लीजिए यहां पे unit number 8 number unit में thermodynamics में isothermal adiabatic process heat work यह सब important है internal energy भी पूछा जाता है second law thermodynamics यह भी पूछे जाते हैं फिर उसके बाद unit number 9 में आएंगे kinetic theory आप gases में यह देख लीजिएगा यहां से भी important है जितने भी important unit में है मैं सब अच्छे से आपको बता दूँगा oscillation and wave जितना भी बता चुका हो और कुछ जो नहीं बता हूँ ओ भी कराई दूँगा physics में कुछ यह जितना है सब करा दूँगा मतलब कुछ चीज़े जो करा चुका हूँ न वो चीज़े नहीं कराऊँगा जो चीज़े बाकी है वो चीज़े मैं cover कर दूँगा important चीज़े तो आप चैनल से बने रखिए और तयारी करिए कोई इतना सोचने का नहीं कि ये नहीं हो पाएगा वो नहीं सब चीज हो जाएगा बस आपको पढ़ना है current electricity देख लिजिए unit number 12 current electricity मैंने ये तो 2-3 वीडियो करा दी है अच्छे से complete magnetic effect of current यहां से एकदम basic question आते हैं जो कि एकदम cover करा देंगे कुछ एक दो वीडियो साथ कराए भी है next में unit number 14 देखिए electromagnetic induction and alternating current में ये पूरा portion आप देख लिजिएगा count से important है इसमें ज़्यादा तर ये देखिए faradela भी important है lens law यहीं से question बन जाते हैं ज्यादा tough question नहीं आते हैं यहां से देख लिजिएगा अप्टिक से दो तीन question बन जाते हैं लेंस से यह डबल स्लिट माडल से ऐसे question एकदम basic question आ जाते हैं next में देखिए unit number 17 dual nature of matter and radiation देख लिजिए unit number देखिए unit number 18 atoms and nuclear chapter तो हटाये नहीं नहीं तो यह भी हटा देते हैं तो खतम हो जाती कहानी simple question यहां से आते हैं तो यह chapter रखा है यह chapter में काफी reduce मतलब chapter से छोटे छोटे portion हटाये गया है इतना ज्यादा कुछ हटाये नहीं गया है electronic device and यह देखिए gate से question आ जाते हैं generator diode से question पूछ लेता है तो यहां से question पूछे ही जाते हैं फिर यह देखिए कुछ experimental topic semiconductor वाले reduce कर दिये गया है जो कि एकदम subtle question आते थे simple question तो यहां देखिए यहां पे experimental skill में यह सब भी कुछ add किये गए हैं तो यह सब question पूछे जाएंगे यहां से तो यहां से बाद में जो यह सब दिये गए हैं बाद में हम लोग कर लेंगे ohmsla देख लिजिए यहां पे important है convex concave यह सब mirror थोड़ा important है next में देखिए syllabus की बात करते हैं chemistry, chemistry से भी कुछ chapter को reduce किया गया है कितने portion reduce किये गये हैं आपके physics chemistry biology में next video में मैं बता दूँगा किस chapter से कौन सा chapter reduce किया गया है तो यह next video में हम लोग अच्छे से कर लेंगे तो यह देखिए next में आएंगे next में देखिए यहां chemistry की बात करेंगे some basic concept and concept in chemistry आपको पढ़ना पड़ेगा यह भी important हो जाता है next में atoms structure देख लीजिए दिया गया है यहां वे atoms structure chemistry में भी होते हैं next में देखिए chemistry chemical bonding and molecular structure सब पूरा पढ़ना है molecular orbital यह देखिए chemical thermodynamics भी पढ़ना ही है solution आपको chapter पढ़ना है equilibrium में equilibrium में ionic equilibrium और chemical equilibrium दोनों पढ़ना है redox reaction से भी question आएंगे chemical kinetics से देख लीजिए और फिर inorganic की बात किया जाए classification of element and periodic in properties important chapter है यहां से question आते हैं देखिए आपकी जो unit है P block element में 13 group S से लेके 18 group जब periodic table देखेंगे न तो 13 वहां तीन group में divide किया गया S block P block and D block and F block भी है तो यह देखिए 4 block है यहां देखिए D and F block भी है तो यह देख लीजिएगा फिर transition element देखिए transition element lengthenide actenide आते हैं coordination compound से भी है organic chemistry की बात क्या जाए purification यह देखिए quantitative फिर उसके बाद basic principle of organic chemistry यह देखिए आपका नामन culture important है यहां से question एक आते हैं नामन क्लेचर से next में hydrocarbon में देख लीजिए alkane, alkane, alkane जो की यहां आपके total chapter है फिर उसके बाद आप आएंगे organic compound containing है halogen में तो यहां से important question बनते हैं alcohol phenol और ether से भी question आते हैं next में alcohol phenol ether हो गया chloride keto ने भी important हो जाता है naming reaction कुछ है कुछ ऐसे important question आते हैं आरगनी compound containing nitrogen biomolecules देखिए biomolecules unit 19 biomolecules आपके हैं carbohydrate protein vitamins nucleic acid यह सब आपको पढ़ने कुछ portion इसमें reduce किये गए हैं लेकिन उससे कोई matter नहीं है जितना है उतना आप करना है principles related to practical chemistry देखिए कुछ chapter के portion यहां से include किये गया है तो ज्यादा कुछ हटाय नहीं गया है कुछ portion आए गया है जैसे solid state हो गया और surface chemistry हो गया कुछ ऐसे portion हटाय गया है next video में हम लोग अच्छे से कर लेंगे चलिए biology की बात कर लीजिए biology में देखिए 11th biology class की पहले देखते हैं unit number one diversity in living words यहाँ देखिए यहाँ पे living words आपको पूरा है कुछ portion वहाँ से reduce किया गया है जो taxonomical ads था वो structure organization in animal unit number second है यह पूरा आपका morphology से related morphology में कुछ add भी किये गया है cell structure and function unit number second plant physiology plant physiology में देखिए आपके कुछ chapter reduce किये गया है mineral nutrition transport यह कुछ photosynthesis यहाँ पर respiration plant growth and development यह सब जो chapter है आएंगे human physiology देखिए human physiology में breathing and respiration से direct सुरू कर रहा है मतलब first absorption वाला chapter वो remove किया गया है तो वो easy chapter था और थोड़ा कम question पूछे भी जाते थे तो reduce किया गया है लेकिन वो पढ़ लेना आप पुरानी anxiety में दिया गया है एकदम simple है तो कुछ आपको छोड़ना नहीं है जो reduce हुए है है वो भी आपको cover करने है क्योंकि वो simple थे simple question वहां से पूछे जाते हैं और पूछे भी जाएंगे एक-दो question आयसा नहीं है कि वो पूछे ही नहीं जाएंगे general science से question वनेंगे तो एक-दो question वो आएंगे जरूर तो आपको वो सब छोड़ने नहीं है simple question body fluid and circulation is creative product locomotion and neural control and coordination chemical coordination कुछ इसमें sensory आरगन से कुछ हटाए गया है तो वो पढ़ना भी नहीं है तो कुछ जो हटाए है उसको पढ़ना है कुछ remove किया गया है उसको नहीं पढ़ना है तो उस हिसाब से मैं करा दूंग असले बस में sexual reproduction in flowering plant एक चैप्टर यहां से remove किया गया है class 12 से तो वहां से एक ही दो question बनते थे तो ऐसा कुछ नहीं है कि वो आप देख लेंगे जहाँ वो life sponsor related question एक बनता था वही एक दो question frame होते थे उस chapter से तो वो chapter कर लेंगे छोड़के नहीं जाएंगे important है human reproduction यह important हो जाता है reproductive health यह भी important हो जाता है unit number 7 आएंगे genetics and evolution important हो जाते हैं इसमें सब 3 chapter थे तीनों के तीनों है कुछ portion remove किये गए होंगे biology and human welfare देखिए यह भी important है biology, ecology, ecology से 2-3 chapter हटाए गए हैं तो यह पढ़ने की आउसकता नहीं है जो remove किये गए है ecology में उसको पढ़ने की आउसकता नहीं है तो जो पढ़ने की आउसकता है वो सब बता दिये जाएगा तो आप लोग गवड़ाय नहीं और अच्छे से पढ़ाई करें classes start की जाएंगी मेर 두- Theater, अभी करेंगे तो अब यसकी नर्सिंग करें उसके रिए यार मेरी में तो चाहिए है तो अभी उतना समय मिल नहीं पा रहा लेकिन जितनी प्रिविएस वीडियो है अभी करईए इस्सी की लिंक में मैं provide कर दूंगा link वीडियो को revise करते रही है 18-19 वीडियो पढ़ चुकी है तो वो वीडियो सब previous जितनी में बता रहा हूँ उतनी revise कर लेजिए और यह देखे कहते नहीं experience का help लेजिए मेरी help आप लेजिए selection हो जाएगा क्यों कि मैं सब चीजे मुझे पता है कहां से question पूछी जाएंगी तो कैसे आप BSE nursing करेंगे कैसे BSE nursing की बाद job भी करेंगे सब चीजे बताते रहूँगा लेकिन पहले आप अच्छे से preparation करिए कैसे करना है कितने घंटे पढ़ना है पांचे छे घंटे अभी पढ़ी है प्रहल तक फाम आ जाएंगे इसके सीनेट के और other state में aims में तो काफी student aims के लिए तयारी कर रहे हैं उत्तर परदेश के लिए जारखन, 36 गार ये काफी state के लिए तयारी कर रहे हैं तो आप अच्छे से पोर्शन ऐसे हैं जिसको हटा दिया गया है chapter से ही हटा दिया गया है लेकिन वो chapter आपको पढ़ लेने हैं तो next video में हम लोग ये एकदम अच्छे से cover कर लेंगे तो वो भी बता देंगे सभी chapter ऐसे नहीं है कि जो हटा दिया गया है उसको पढ़ने नहीं है पढ़ने है इंपोर्टन्ट है तो next video में हम लोग कर लेंगे physics, chemistry, biology में जो हटा आए गया है पोर्शन चलिए आप लोग अच्छे से पढ़ते रहें